हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग सब सही होंगे और अच्छे होंगे। तो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ ऐसे यूजफुल किचन टिप्स, जिन टिप्सों को अपना लेते हैं तो हमारे जो घर के कार्य हैं वो बहुत ही आसान हो जाते हैं। तो आइए ये टिप्स कौन-कौन से हैं इनके बारे में हम बात कर लेते हैं। फर्स्ट टिप्स है वो है हमारे इस प्रकार के तांबे के बर्तन को लेकर। तांबे के बर्तन का हम घर में अक्सर यूज करते हैं, पर जब इनके सफाई करने की बात आती है तो ये काफ़ी गंदे होते हैं और इनमें हमारा टाइम भी काफ़ी बर्बाद होता है। तो घर की ही कुछ चीज़ों से हम इन्हें साफ़ करने वाले हैं। तो हम देखते हैं कि हमारे घर में नींबू होते हैं और नींबू कभी हमारे ख़राब हो जाते हैं, तो आप यहाँ पर कागज़ी नींबू का भी यूज कर सकती हैं। तो यहाँ पर जो मैं नींबू ले रही हूँ वो पहाड़ी नींबू है और यह नींबू का दाना हमारा ख़राब हो चुका था, तो इसलिए हम इसका यहाँ पर बेस्ट यूज करने वाले हैं। और आप इसकी जगह पर कागज़ी नींबू का भी यूज कर सकती हैं। नींबू को चाकू की सहायता से काट लेना है और काटने के बाद हमने जो इसका ख़राब वाला भाग है उसे अलग कर लिया है। और इसके बाद हमें चाहिए नमक, और नमक को हम इसके ऊपर इस प्रकार ऐड कर देंगे। और ऐड करने के बाद अब इसमें थोड़ा रिएक्शन हो जाता है और इसके बाद हमें इसे फैला लेना है उंगली की सहायता से और तांबे के बर्तन पर इसे इस प्रकार लगाना है। तो कुछ ही समय में आप देखेंगे जो तांबे में काला चढ़ गया है रंग, तो वो कुछ ही समय में हल्का हो जाएगा और तांबे का जो कलर है वो काफ़ी सुंदर दिखने लगेगा। तो ये देखिए थोड़ी ही देर में जो नींबू के रस से और साथ में ही नमक लिया था, उन दोनों की सहायता से हमने इसे साफ़ कर लिया है। और इस प्रकार आप इसे रब करते रहे तो धीरे-धीरे पूरा ही जो लोटा है वो साफ़ हो जाएगा। हफ्ते में एक दिन मैं यही रूटीन बनाती हूँ। तांबे के जितने भी हमारे घर में बर्तन होते हैं तो उनके लिए समय निकालना हमारे लिए काफ़ी मुश्किल होता है, तो इसी रूटीन का मैं फॉलो करती हूँ। तो आप भी हफ्ते में एक दिन इन बर्तनों के लिए निकालिए और धीरे-धीरे इन्हें इस प्रकार से आप सा-, साफ़ कर सकती हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने कुछ ही समय में इसे साफ़ कर लिया है। तो इस ट्रिक के माध्यम से आप अपने घर में पड़े हुए तांबे के बर्तन को आसानी से साफ़ कर सकती हैं, क्योंकि हमारे घर में ही ये दोनों ही चीज़ें होती हैं और इनका यूज हम अपने रोज़मर्रा की लाइफ में करती ही हैं। तो आप इन्हें साफ़ कर सकती हैं। तो यहाँ पर हमने इन्हें इस प्रकार साफ़ कर लिया है और अब हम इन्हें बर्तन बार से साफ़ कर लेंगे, क्योंकि ये काफ़ी खट्टा हो चुका है और अगर हम इन्हें यूँ ही रख देंगे तो ये काले पड़ जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने इन्हें अच्छे से वॉश कर लिया है, तो हमारे जो बर्तन हैं वो काफ़ी चमकने लग गए हैं। तो अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट टिप की ओर।
नेक्स्ट टिप है वो है इस प्रकार के कार्डबोर्ड को लेकर। इस प्रकार के कार्डबोर्ड हमारे घर में आ ही जाते हैं। तो यहाँ पर जो कार्डबोर्ड है वो इस प्रकार का है। एक साइड से यह ऊपर की साइड से खुला होता है तो हमने जो खुला वाला भाग है उसमें अच्छे से टेप लगाकर इसे टाइट कर लेना है ताकि जब हम ऑर्गेनाइज़र बनाकर तैयार करें तो ये खुले ना। तो हम इसे अच्छे से टेप लगाकर कवर कर लेंगे। और यहाँ पर हमने चारों ही कोनों में इसका टेप लगा लिया है। तो इस प्रकार हमें इसे टेप से कवर कर लेना है ताकि यह खुले ना। और अब हमें एक चाकू की आवश्यकता पड़ेगी तो हम इसे इस प्रकार रख लेंगे और रखने के बाद चाकू से इसके ऊपर वाले हिस्से को हमें काट लेना है। चारों ही तरह से हम इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पर ये हमारा एक ऑर्गेनाइज़र बनकर तैयार हो चुका है। आप इसमें कुछ भी सामान को ऐड कर सकती हैं। तो यहाँ पर मैं रख रही हूँ इसमें गरम वूलन टोपियाँ, जिनका यूज हम अभी नहीं करेंगे क्योंकि अब इसका यूज होगा विंटर में। तो विंटर में जब यूज करेंगी तो सारी ही टोपियों को हमने इसमें ऑर्गेनाइज करके रख लिया है। तो नेक्स्ट विंटर में अगर हमें टोपी की आवश्यकता पड़ेगी तो सारी ही टोपियाँ हमें एक साथ मिल जाएगी। तो इस प्रकार आप अपने किसी भी सामान को इसमें अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रख सकती हैं और यह टिप आपके लिए यूजफुल रही होगी। नेक्स्ट टिप है वो है बुक्स को लेकर। अभी इस समय हम देखते हैं कि जब अप्रैल का मंथ आता है तो हमारी जो बच्चों की बुक्स होती है उस पर हमें कवर लगाना होता है और हम काफ़ी परेशान हो जाते हैं। तो एक अच्छी सी टिप्स लेकर आई हूँ आपके लिए। यह टिप्स आपको ज़रूर पसंद आएगी। जब भी आपको बुक में कवर लगाना है तो कवर को आप इस प्रकार रख लें और बुक को उसके अंदर इस प्रकार एडजस्ट कर ले और उसी के नाप का आपने कवर को काट लेना है। तो यहाँ पर हमने बुक को इस प्रकार रख लिया। कवर को अब हम कैंची की सहायता से इस प्रकार काट लेंगी तो यह आसानी से कट कर तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए हमने इसे काट लिया है और अब जब नीचे की साइड से हमें इसे इस प्रकार हाथ से कर लेना है ताकि जब हम कवर लगाए तो बुक अलग-अलग ना खिसके। तो आप नीचे से आप इसे ऊपर की ओर करेंगे तो इसमें एक स्पेस सा रहता है, तो नीचे की साइड से आपका जो कवर है वो अच्छे से लगकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने बुक को इस प्रकार उठा लेना है और कवर हमारा लगकर तैयार हो चुका है।
और किनारे वाले हिस्से को हमें।
इस प्रकार से लगाना है तो हम इसे इस प्रकार लगाएंगी। पहले हमें इसे इस प्रकार मोड़ लेना है। यहाँ पर आप इसे तिकोना कर ले, ये देखिए अंदर की ओर, और दूसरी साइड से भी हमें इसे अंदर की ओर मोड़ लेना है। और उसके बाद जो ऊपर को खुला हुआ भाग है उसे बुक में इस प्रकार दबा लेना है। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा कवर है वो लगकर तैयार हो चुका है।
अगर हम स्टेप करते हैं तो इससे यह परेशानी रहती है कि स्टेप हमारे बच्चों के हाथों में चुभ सकता है। तो यहाँ पर हम मैं टेप का यूज करना है क्योंकि जो हमारे बच्चे होते हैं वो काफ़ी छोटे होते हैं। हम इनका एडमिशन कराते हैं तो हमें डर सा लगा रहता है कि बच्चे अपने हाथ में नुकीली चीज़ें ना चुभा ले। तो यहाँ पर हमें इस प्रकार टेप लगा लेना है। तो टेप से भी यह अच्छे से कवर लगकर तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए हमने बुक में कवर चढ़ाकर रेडी कर लिया है। तो यह टिप्स भी आपके लिए यूजफुल रही होगी। नेक्स्ट टिप है वो है हमारी पेन को लेकर। पेन का जब हम यूज करते हैं तो हम देखते हैं कुछ ऐसी पेनें होती हैं जिनमें इंक इस प्रकार से बैक हो जाती है और वो लिखने में दिक्कत करती है। उन्हें जब हम चलाते हैं तो पेन हमारी चलती नहीं है। तो यहाँ पर हम इसका बहुत ही अच्छा यूज करेंगी। पेन की रिफ़िल को हमने निकाल लेना है और निकालने के बाद अपने हाथों में इसे इस प्रकार रख लेना है दोनों हथेलियों के बीच और इसके बाद हम इसे इस प्रकार करते रहेंगे तो कुछ ही समय में जो हमारी पेन नहीं लिख रही है वो लिखना शुरू हो जाएँगी और यह आजमाया हुआ नुस्खा है। और साथ में ही आप इन पेनों की रिफ़िलों को धूप में भी रख सकती हैं। तो यहाँ पर हमने पेन की रिफ़िल को बाहर धूप में रख दिया है। तो धूप यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा है। तो धूप में कुछ ही समय में लगभग पंद्रह से बीस मिनट में जो हमारी पेनें हैं वो सही हो जाएँगी। तो यहाँ पर देखिए हमने इन्हें चलाना शुरू कर दिया है। तो यह लिखनी शुरू हो गई है। नेक्स्ट टिप है वो है स्केच पेन को लेकर। इस स्केच पेन का यूज हम अपने घर में करते हैं और अगर इन्हें यूँ ही रख दें तो कुछ ही समय में ये ख़राब हो जाती हैं। इनकी इंक जो होती है वो सूख जाती है। ये काफ़ी नई होती हैं, फिर भी स्केच पेन काम नहीं करते हैं। तो इसके लिए आप इस ट्रिक का यूज करें। तो आप उंगली की सहायता से इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कर ले। लगभग तीन से चार बूंदे पानी ऐड करेंगी तो उसके बाद इसे कवर कर ले और कवर करने के बाद इसे हल्का सा हमें सेक कर लेना है ताकि जो हमने पानी डाला है वो एक ही जगह पर ना रहे। और इस प्रकार हमें इसे अच्छे से सेक कर लेना है और जितनी भी जो इंक है सूखी हुई है वो अच्छे से गीली हो जाएगी। और अब हम इसे लिखना शुरू करेंगे तो जो हमारा स्केच पेन है वो बिल्कुल नया हो चुका होगा और लिखना भी शुरू कर चुका होगा। तो इस ट्रिक का यूज कर कर आप स्केच पेन का अच्छे से यूज कर सकती हैं। तो आज के टिप्स और ट्रिक आपके लिए यूज।